हेलो फ्रेंड्स, Meena ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं अरहर की दाल बनाने को बताऊँगी। इसको बनाने के लिए हम एक बाउल में एक कप दाल लेंगे और इसको हम पहले अच्छे से तीन चार बार पानी से धुल लेंगे। अभी ये पहला पानी देखिए धुला जा रहा है, कितना गंदा पानी निकल रहा है, इसलिए हम तीन से चार बार और धुलेंगे। अब देखिए यह पानी साफ हो चुका है, इसका मतलब कि यह दाल साफ हो गई है, अब हमें नहीं धुलना है। अब इसका पानी हम निकाल करके छान लेंगे। दाल देखिए हम छान करके रख लिए। अब हम इसे बनाने के लिए गैस जलाएंगे। इस पे cooker गर्म होने देंगे। जब तक cooker गर्म हो रहा है हम इसमें सब्जी देख लेंगे क्या डालना है। प्याज, टमाटर, कड़ी पत्ता और मिर्च, ये चारों हम खड़ा ही धुल लेंगे और फिर cooker में थोड़ा सा घी डालेंगे। अगर देसी घी नहीं है आपके पास तो आप सरसों का तेल भी डाल करके फ्राई कर सकते हैं। अब ये देखिए घी गर्म हो गया, उसमें तेज़पत्ता डालेंगे, प्याज डालेंगे और हरी मिर्च डालेंगे। फिर इसके बाद हम थोड़ा सा चला देंगे। कड़ी पत्ता भी डाल देंगे। इसमें टमाटर भी अब डाल देंगे हम। हल्का हल्का इसको चला देंगे। जो दाल हम धुल करके रखे थे उसको हम डाल देंगे। जिस कप से हम एक कप दाल लिए थे उसी कप से हम चार कप पानी डाल देंगे। आधा चम्मच हल्दी डालेंगे, दो चम्मच नमक डाल देंगे। ये आप अपने स्वादानुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं नमक को। अब इसमें जब थोड़ा सा गर्म होने लगे तो cooker को बंद कर देंगे और गैस जो है थोड़ा सा मीडियम कर देंगे। ये केवल दो सीटी में दाल हो जाएगा अगर मीडियम आंच है तो। अब आप जल्दी में हैं तो फुल फ्लेम करके आप चार से पाँच सीटी दिलवा सकते हैं। दाल हो जाए तो cooker की सीटी को हम ऊपर उठाते हुए गैस को निकाल देंगे। अब हम दाल को फ्राई करने के लिए गैस को जलाएंगे और उस पर लोहे की कलछी हम रखेंगे। उसमें हम थोड़ा कलछी जब गर्म हो जाए तो देसी घी उसमें डाल देंगे और उसके बाद जीरा डाल देंगे उसमें। जब जीरा थोड़ा तड़क जाए तो उसमें थोड़ा लहसुन डालेंगे कटा हुआ।
इसके बाद हम Cooker में ही कलछी को डाल करके दाल को फ्राई कर लेंगे। यह देखिए, अब हमारी टेस्टी सी दाल बन करके तैयार हो गई है। यह वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और मेरे YouTube channel Meena ki Rasoi को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।